Morning, welcome back to my channel Laxmi and Ishika live blog में आप सबका बहुत बहुत दिल से स्वागत है। तो रूम लॉक कर लिया है इधर से और उसके पापा के साथ छोड़ दिया है और थोड़ा सा वीडियो बना लेती हूँ। हस्बैंड थोड़ा सा हमें घुमाने के लिए ले जा रहे हैं और कल क्या क्या लाई थी आप लोगों को दिखाना आ, नहीं हुआ। तो हम बस आ, ऐसे पोइला वैशाख या Bihu में बस ऐसे घर का ही जो घर में हम रेगुलर पहनते हैं वैसा ही लेते हैं। तो चलिए दिखाती हूँ, ज़्यादा लेट नहीं करती हूँ, ज़्यादा बातें नहीं करती हूँ।
तो ये एक एक बॉक्स में लाई हूँ जिसमें इशिका का छोटे छोटे निक्के निक्के कपड़ा रखना होता है, तो मैं इससे बहुत हेल्प होता है ढूंढने भी ढूंढने में भी और चीज़ें समेट के रखने में भी। तो इशिका बड़ी परेशान कर रही है, मैं झटपट से दिखा देती हूँ क्या क्या है। <laughs> ये है देखिए डेट्स, एक बाई वन गेट वन, ये बस रास्ते के लिए और मुझे नहीं लगता इससे कोई शर्म की बात है। ये क्या है जो है मैं बॉक्स बॉक्स लेके ले ले आई हूँ। और ये देखिए, ये घर में पहनने वाला, ये देखिए आप लोग देख देखोगी मुझे पहनने में। <laughs> ये भी घर में पहनने वाला है, बस ऐसे ही सिंपल सा। और उसके बाद ये एक लॉन्ग स्कर्ट, अभी बहुत ट्रेंड में है लॉन्ग स्कर्ट, देखिए स्कर्ट, और दो इनर वेयर और एक ये वाला क्रॉप टॉप। बस शॉपिंग बस यही। Last but not the least, कैसा लगा बताइएगा। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मुझे मिला ये वाला। तो यही था।
Good afternoon everyone, welcome back to my channel. तो मैं रेडी हो गई हूँ, हम थोड़ा सा बाहर घूमने जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं सब दिखाऊंगी आप लोगों को।
देखिए एक बैग, वो बैग, वो बैग, ये रहा मेरा लुक्स। कैसा लग रही हूँ मुझे बताइएगा। बहुत सारे लोग सोचते हैं मेघालय रहते हैं तो मेघालय प्रॉपर शिलोंग में रहते हैं। नहीं, हम लोग शिलोंग में नहीं रहते हैं, शिलोंग से बहुत पहले पड़ता है हमारा जो घर है। तो हम थोड़ा शिलोंग की तरफ ही जा रहे हैं। शायद अभी हस्बैंड लेके जाएंगे कहाँ मुझे पता नहीं। मेरे लिए ज़्यादा प्रायोरिटी है वीडियो बाद में, तो उसको केयर करने के बाद अगर मैं वीडियो कर पाऊँ तो ज़रूर मैं वीडियो डालूँगी। तो चलिए आप लोग रहिए मेरे साथ। वीडियो अगर अच्छे लगे तो please like comment and subscribe कीजिए। कोई फेसबुक पेज से अगर देख रहा है तो प्लीज़ पेज को फॉलो कर दीजिएगा। तो चलिए,
हम जो चलने लगे चलने लगे हैं ये रास्ते।
तो हम निकल पड़े हैं अपनी मंजिल के ओर और, और रास्ता का मज़ा लेते हुए बहुत ही मज़ा आ रहा है हमें।
तो हम यहाँ पे आए हैं लंच करने के लिए क्योंकि लंच का टाइम हो गया है। तो
होटल तो ऑलरेडी हम लोगों ने बुक करके रखा है, तो यहाँ से लंच करके फिर उसके बाद हम होटल जाएंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छा नज़ारा है यहाँ का। जो शिलोंग का घर है ना, बहुत ही सुंदर होता है यहाँ का घर।
तो चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ रेस्टोरेंट का अंदर का जो माहौल है, बहुत ही प्यारा माहौल है और चारों तरफ बहुत ही ग्रीन इन लोगों ने प्लांट लगा के रखा है। और ये रहे मेरे हस्बैंड और ये देखिए मेरी बेटी दौड़ भाग लगाते हुए और उसके पीछे पीछे मेरे हस्बैंड। बस सारा दिन तो यही काम है हम दोनों का, इसके पीछे पीछे भागा भागम भाग करते हुए रहना। और बहुत ही अच्छा स्ट्रॉबेरी मिल गया था तो मैंने ले लिया था। तो यहाँ अगर आओगे तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत टेस्टी और मीठा है। सच में मैं सच बोल रही हूँ, ऐसा तो मुझे नहीं पसंद, बट यहाँ पे जब ट्राई की सच में मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत टेस्टी लगा मुझे। Then उसके बाद हमारा टेस्टी और यम्मी सा जो लंच मेनू है वो आ गया था। ये देखिए, ये है नूडल्स, ये है वेज फ्राइड राइस, ये है टोफू, ये है चिकन मंचूरियन और ये वाला एक चटनी है जो बहुत ही यम था। और ये है हमारी बेबी का दाल और राइस। तो और ये देखिए, ये जो रास्ता है ना, इतना अच्छा लग रहा था। मैं वीडियो इसीलिए बना रही थी इस रास्ते का, बट कैमरे में उतना ज़्यादा अच्छा नहीं आया है, थोड़ा सा शेयर कर दिया, बहुत अच्छा लग रहा था। तो फाइनली हम पहुंच गए हैं अपना होटल। तो ये है होटल का एंट्रेंस और बहुत ही सुंदर माहौल था। और ये देखिए अंदर जाते ही ये पार्किंग एरिया है और पति बे, बेबी को गोदी में लेके भागते हुए, छुप छुपाते हुए, क्योंकि साइड में जो बच्चे लोगों का जो एरिया है खेलने का, अगर इसी का देख लेगी तो वो भाग के उधर ही चली जाएगी, रूम में नहीं जाएगी। तो पता है फ्रेंड्स, आजकल ना हम लोग कहीं पे भी जाते हैं लेट हो ही जाते हैं, टाइम से नहीं पहुंचते हैं, क्योंकि मेरी जो बेटी है ना उसके पीछे भागते भागते टाइम इधर से उधर कहाँ हो जाता है मुझे पता ही नहीं चलता।
तो हम पहुंच गए हैं होटल। देखिए बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सुंदर। थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल में मैं दिखा रही हूँ। देखिए अपने रूम की तरफ चले। वाह, ये
तो चलिए मैं अपना प्यारा सा रूम आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, roomtour. आ, तो देखिए ये है एंट्रेंस, अंदर आते ही ये आपको ऐसा दिखेगा। और ये जो डोर है, डोर का ये लॉक सिस्टम बहुत ही अच्छा लगा मुझे, सेफ्टी के लिए बहुत अच्छा है। और आपका ये है मिरर एरिया और उसी के साथ में आपको एक कवर्ड मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा खासा स्पेस है इसमें। और यहाँ पे देखिए ये सिटिंग एरिया है और इसी के साइड में आपका टीवी कैबिनेट है।
सबसे जो बेस्ट पार्ट है देखिए यहाँ का बालकनी, सो ब्यूटीफुल। देखिए बालकनी और यहाँ का जो नज़ारा है आप लोगों को मैं क्या बताऊँ, ओ एम जी। अब देखिए उधर से हम आए हैं, वो जो रोड दिखाई दे रहा है ना, और नीचे देखिए रात को कहीं भूत भूत ना निकल जाए, जस्ट जोकिंग। देखिए ना।
तो चलिए आप लोगों को फुल रूम का व्यू आप लोगों को दिखाती हूँ। यहाँ से बहुत अच्छा व्यू होता है। तो ये रहा हमारा रूम और ये रही मेरी लाडली बेटी इशिका मस्ती करती हुई। ये सिंगल बेड था, हमने दोनों बेड को एक साथ मर्ज कर दिया है तो हमारा डबल बेड बन गया है। तो आइए मैं दिखाती हूँ एक चीज़। देखिए बाथरूम कितना प्यारा है, बहुत ही नीट एंड क्लीन लगा मुझे। तो हमारे बिजी लाइफ से थोड़ा सा हम अपने लिए पल थोड़ा सा निकाल के ऐसे अगर बाहर कहीं घूमने जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, तन को मन को बहुत रिलैक्स फील होता है और बहुत ही एनर्जी मिलती है हम लोगों को फिर से अपना बिजी लाइफ में काम करने के लिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा बताइएगा। तो देखिए ये एक आ, बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट कर रखा है, गर्म पानी का केटल, पानी, यहाँ पे कॉफ़ी के बनाने के लिए सारा सामान। तो वीडियो अगर मैं कंटिन्यू करते जाऊँगी तो बहुत लंबा बनेगा, तो आगे का वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। तो कैसा लगा please like comment and subscribe कीजिएगा। तो bye bye, take care, love you all of.